नमस्कार दोस्तों, Competition Community के यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है और इंडियन इकोनॉमी पर बेस्ड एमसीक्यू लेकर मैं हूं आपके साथ Akash Singh. Indian economy subject पर बेस्ड एमसीक्यू देखेंगे इस वीडियो में। ये दो पार्ट पर आने वाला है और इस प्रकार से ये जो वीडियो है ये पहला पार्ट है। लगभग 20 क्वेश्चंस इस पार्ट पर मैं डील करूंगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि ये जो 20 क्वेश्चन है ये किस प्रकार के होंगे, तो इन 20 क्वेश्चन को मैंने डिजाइन कुछ इस प्रकार से किया है कि इसमें कंसेप्चुअल क्वेश्चन भी होंगे, अर्थात वो क्वेश्चन जिनके आंसर निकालने पर आपके एक बहुत बड़े कंसेप्ट क्लियर होंगे। साथ ही साथ इस कंसेप्चुअल क्वेश्चन के साथ फैक्ट्स आधारित एमसीक्यू भी मैंने इसमें रखा है, तो कंसेप्ट भी आपका क्लियर होगा कंसेप्चुअल क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, जो रिसेंट फैक्ट्स हैं, वो फैक्ट्स से भी आप अपडेट हो पाएंगे इस वीडियो को देखने के बाद। अभी हाल ही में इंडियन इकोनॉमिक सर्वे लॉन्च हुआ, बजट भी आया, तो आप लोगों के मन में ये प्रश्न उठ रहा होगा कि क्या हमें अभी रिसेंट में आया हुआ इंडियन इकोनॉमिक सर्वे के डेटा और बजट, इनके डेटा क्या पढ़ने हैं आगामी प्रीलिम्स के लिए? ये सवाल आपके मन में आ रहा होगा। तो इसका जवाब ये है कि आपको नहीं पढ़ना है। ये जो रिसेंट के इकोनॉमिक सर्वे और बजट आए हैं, इस पर, इसको लेकर आप बहुत ज़्यादा परेशान ना हो, चिंतित ना हो, क्योंकि सामान्य तौर पर यह पैटर्न देखा गया है कि इतने रिसेंट डेटा पर आधारित क्वेश्चन नहीं पूछे जाते। लेकिन फिर भी, फिर भी मैं आप लोगों को यह कहूंगा कि जो इंपॉर्टेंट डेटा है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेटा है, बहुत ही बेसिक्स हैं, अर्थात जीडीपी की ग्रोथ रेट, टैक्स रेवेन्यू, ये सारे डेटा एक बार देख लेना चाहिए। और अगर आप लोगों ने नहीं देखा होगा तो परेशान होने की बात नहीं है। ये जो मैंने आपको कहा कि फैक्ट्स आधारित हम क्वेश्चन देखेंगे, उस क्वेश्चन में हम ये सारी चीज से अपने आप को अपडेट कर लेंगे, तो बिल्कुल निश्चिंत रहिए। और चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन स्क्रीन पर आपके सामने आ गया है, मैच द फॉलोइंग पैटर्न पर बेस्ड ये क्वेश्चन है। मैच द फॉलोइंग, दो कॉलम दिए गए हैं और आपको दोनों कॉलम में जो जानकारी दी गई है उसे आपस में मिलाना है और सही मिलान वाले ऑप्शन को सही आंसर के तौर पर चूज करना है। एक कॉलम में दिया गया है अवधि, टाइम ड्यूरेशन, और दूसरा दिया गया है वृद्धि दर, स्थिर भाव, जीडीपी ग्रोथ रेट, स्थिर भाव अर्थात कांस्टेंट प्राइस पर जीडीपी ग्रोथ रेट।
अब अगर प्रचलित भाव स्थिर भाव, करंट प्राइस कांस्टेंट प्राइस वाला कंसेप्ट आपका क्लियर नहीं है तो मैं आप लोगों से आग्रह करूंगा कि आप लोग लाइव क्रैश कोर्स के प्लेलिस्ट में जाकर इंडियन इकोनॉमी के सीरीज में से वो वाला वीडियो देख लें जिसमें मैंने कांस्टेंट और करंट प्राइस समझाया था। इन शॉर्ट अभी के लिए मुद्रा स्फीति के बिना जो जीडीपी की मौद्रिक मूल्य होती है वो जीडीपी स्थिर भाव होती है, और जिसमें मुद्रा स्फीति को सम्मिलित किया जाता है, बढ़े हुए कीमतों के आधार पर जो जीडीपी निकाली जाती है वह जीडीपी प्रचलित भाव करंट प्राइस होता है। इसके आगे का डिटेल आप लाइव क्रैश कोर्स के प्लेलिस्ट से जाकर देख लें। तो चलिए, ये जैसा कि अभी थोड़ी देर पहले मैंने कहा कि आपको ऐसे क्वेश्चन भी डील कराऊंगा जिससे आपके लेटेस्ट डेटा फैक्ट्स क्लियर हो जाएंगे, आप अपडेट हो पाएंगे। उसी को ध्यान में रखते हुए ये क्वेश्चन है। अवधि दिया हुआ है 2020-21, 2021-22 का क्वार्टर वन। एक पूरे वित्तीय वर्ष को चार क्वार्टर पर विभाजित कर दिया जाता है, quarter one, quarter two, quarter three और क्वार्टर फोर। तो 2021-22 के वित्तीय वर्ष में अभी आप जी रहे हैं वर्तमान में, और इसका क्वार्टर वन कहने का तात्पर्य यह है कि अप्रैल मई जून वर्ष 2021 का। क्वार्टर टू कौन सा हो जाएगा? तो जुलाई अगस्त सितंबर। क्वार्टर थ्री क्या हो जाएगा? अक्टूबर नवंबर दिसंबर। और क्वार्टर फोर क्या हो जाएगा? जनवरी फरवरी और मार्च। क्वार्टर वन जैसा मैंने कहा अप्रैल मई जून। तो 2021-22 के क्वार्टर वन के डेटा पर आधारित बात करनी है। 21-22 के क्वार्टर टू, ध्यान रखिएगा 21-22 के क्वार्टर थ्री के डेटा और क्वार्टर फोर के डेटा अभी तक नहीं आए। क्वार्टर फोर तो अभी ऑनगोइंग है तो इसके डेटा तो आए नहीं होंगे, लेकिन क्वार्टर थ्री के भी डेटा अभी नहीं आए हैं, फरवरी में लॉन्च करने की बात कही गई है। फिर उसके बाद इकोनॉमिक सर्वे में 2021-22 एडवांस एस्टीमेट, अग्रिम अनुमान पर आधारित डेटा दिया गया है। अग्रिम अनुमान कहने का तात्पर्य क्या है कि यह पूरा वित्तीय वर्ष खत्म अभी नहीं हुआ है, लेकिन जितना भी समय काल गुजरा है उन समय काल के आधार पर यह पहले से ही अनुमान लगाना कि इस पूरे वित्तीय वर्ष में कितना जीडीपी ग्रोथ रेट आने वाला है, अर्थात समय खत्म होने से पहले ही एडवांस में ही अग्रिम में ही ये अनुमान लगा लेना। तो ये डेटा अभी इकोनॉमिक सर्वे पर दिया गया है। और साथ ही साथ 2022-23 के लिए क्या जीडीपी ग्रोथ रेट होगी इसकी भी संभावना, इसका भी अनुमान इकोनॉमिक सर्वे में दर्शाया गया है। तो चलिए सही उत्तर पर बात करते हैं। इसका सही उत्तर है इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी।
बहुत ही इजी तरीके से मैंने इसे सेट किया है, ए का वन, बी का टू, सी का थ्री, डी का फोर, ई का फाइव, क्योंकि एमसीक्यू डील कराने के साथ साथ में मेरा ये प्रयास है कि आप इस लेटेस्ट डेटा और फैक्ट से भी अपने आप को अपडेट कर सकें। 2020-21 में जब कोविड की वजह से सबसे पहला लॉकडाउन भारत में हुआ, उस समय उस वित्तीय वर्ष में कॉन्ट्रैक्शन हुआ था, नेगेटिव जीडीपी ग्रोथ रेट आई थी जो कि थी माइनस सेवन पॉइंट थ्री परसेंटेज। जब हम 2021-22 पर आए तो जो क्वार्टर वन था उस क्वार्टर वन पर 20.1% की जीडीपी ग्रोथ रेट देखने को मिली थी। और ये बहुत इंपॉर्टेंट था क्योंकि एक लंबे समय के बाद इतने बड़े ग्रोथ रेट को भारत की जीडीपी ने दिखाया था। और इस ग्रोथ रेट के बाद कई अर्थशास्त्री ये भी कहने लग गए थे कि अब हमारे देश की इकोनॉमी कोविड के प्रभाव से बाहर आ चुकी है या फिर आ रही है, क्योंकि इतना बड़ा ग्रोथ रेट ये शो करता है कि हमारी इकोनॉमी दोबारा से रिवाइव हो रही है। क्वार्टर टू पर 8.4% का ग्रोथ रेट था और इस साल पर जो एडवांस एस्टिमेट है उस एडवांस एस्टिमेट पर 9.2% का जीडीपी ग्रोथ रेट एस्टिमेट किया गया है इकोनॉमिक सर्वे के द्वारा, इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के द्वारा। और 2022-23 में ये अनुमान लगाया गया है कि हमारी जो जीडीपी ग्रोथ रेट होने वाली है वो 8 से 8.5% के आसपास होने वाली है। तो ये आप लोग याद रखें, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 2020-21 माइनस सेवन पॉइंट थ्री, दो क्वार्टर 2021-22 का है, एक में 20 है, एक में 8.4 है। अभी के टाइम पीरियड पर 9.2 है और फिर 8 से 8.5 2022-23 के लिए। तो हो सकता है कि कोई व्यक्ति जो पेपर सेट कर रहा हो उसे ये मजा आ गया हो कि हाँ नहीं 21-22 में काफ़ी अच्छा ग्रोथ रेट हम 9.2% का लाने वाले हैं, इकोनॉमी बूम कर रही है, रिवाइव कर रही है, तो डाल सकते हैं। अच्छा, इसमें खास बात यह भी है कि 2020-21 में भी लॉकडाउन हुआ था, माइनस सेवन पॉइंट थ्री था, और इस साल भी जो सेकेंड वेव आया उसकी वजह से भी लॉकडाउन हुआ था, लेकिन उसके बावजूद 9.2% का ग्रोथ रेट है। तो ये थोड़ी सी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसके आधार पर इसे हमें देखना चाहिए। माना यह जाता है कि भले सेकेंड वेव हेल्थ इंपैक्ट ज्यादा किया था, ज्यादा नेगेटिवली हमारी जो स्वास्थ्य व्यवस्था थी वो ज्यादा दिक्कत में आई थी, लेकिन इकोनॉमी तुलनात्मक रूप से पहले फर्स्ट वेव या पहले लॉकडाउन की तुलना से थोड़ा सा कम इंपैक्ट उसे पड़ा, कम नेगेटिव इंपैक्ट पड़ा। हेल्थ इंपैक्ट ज्यादा था सेकेंड वेव में, लेकिन इकोनॉमिक इंपैक्ट थोड़ा सा कम था, और इसी वजह से हम नेगेटिव पर नहीं है बल्कि पॉजिटिव पर है, वो भी पॉजिटिव कितना, तो प्लस में 9.2%। चलिए अगले क्वेश्चन पर बात करते हैं।
निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इस तरह के पैटर्न पर आधारित क्वेश्चनों की संख्या अब पीएससी पर, प्रीलिम्स पर बढ़ते जा रही है, जहां पर ये कथन अलग-अलग स्टेटमेंट आधारित प्रश्न, कथन आधारित प्रश्न आपके सामने रख दिए जाते हैं और कूट रूपी ऑप्शन रख दिए जाते हैं, कौन से सही हैं कौन से गलत हैं, ऐसा पूछकर। पिछले साल एनडीपी पर आधारित एक इसी तरह का क्वेश्चन भी पूछा गया था। चलिए समझते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तीन कथन दिए गए हैं और कहा गया है कि उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही है, ये आपको चुनना है। चलिए देखते हैं। सकल राष्ट्रीय उत्पाद अर्थात ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट की बात हो रही है, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट की बात हो रही है, में बाह्य ऋण पर ब्याज शामिल नहीं है। देखिए, जीडीपी और जीएनपी में अंतर यही है कि जीडीपी में यह देखा जाता है कि उत्पादन कहां हो रहा है, किसके द्वारा उत्पादन किया जा रहा है, यह जीडीपी में इंपॉर्टेंस नहीं रखता। यह इंपॉर्टेंस है जीएनपी की। जीएनपी में यह देखा जाता है कि एक देश के नागरिक जो बाहर निवास कर रहे हैं उनके द्वारा अर्जित आय कितनी है और वह विदेशी जो भारत में निवास कर रहे हैं उनके द्वारा अर्जित आय कितनी है, ये दोनों चीजें देखी जाती हैं। अब यहां पर कहा गया है कि बाह्य ऋण पर शामिल नहीं है, तो भाई ऐसा नहीं है, शामिल होता है। अगर ये यहां पर जीडीपी लिखा होता तो शायद ये स्टेटमेंट सही होता, लेकिन अभी के लिए ये स्टेटमेंट गलत है। शामिल होता है। अब बाहर से अर्जित हमारे नागरिक अगर बाहर से कोई भी किसी भी प्रकार का आय लेकर आए तो वो भी शामिल है, तो चाहे वो ब्याज के रूप में हो, ऋण के रूप में हो, ये सारी चीज कंसिडर की जाती है। साधन उत्पादन लागत पर राष्ट्रीय आय में अप्रत्यक्ष करों को छोड़कर सब्सिडी को शामिल किया जाता है, ये स्टेटमेंट। देखिए, एनएनपी फैक्टर कॉस्ट को ही साधन या उत्पादन लागत पर निकाला गया राष्ट्रीय आय कहा जाता है। एनएनपी फैक्टर कॉस्ट कैसे निकालते हैं? तो एनएनपी मार्केट प्राइस में से माइनस करते हैं क्या, इनडायरेक्ट टैक्सेस अर्थात अप्रत्यक्ष कर, और जोड़ते क्या हैं, सब्सिडी, सब्सिडी जोड़ते हैं। तो यहां पर स्टेटमेंट क्या कहता है कि अप्रत्यक्ष करों को छोड़कर, हाँ तो माइनस कर दिया गया और सब्सिडी को शामिल किया जाता है। तो ये जो स्टेटमेंट है ये सही है कि साधन लागत पर जो राष्ट्रीय आय है, एनएनपी फैक्टर कॉस्ट जो है वो कैसे निकलता है कि जब अप्रत्यक्ष करों को हटा दिया जाता है और सब्सिडी को जोड़ दिया जाता है। बिल्कुल। चलिए तीसरा, मूल्यह्रास की समायोजित गणना करने के बाद शेष बचने वाला सकल घरेलू उत्पाद अर्थात जीडीपी ही निवल घरेलू उत्पाद होता है अर्थात एनडीपी होता है। ये स्टेटमेंट कहता है, बिल्कुल सही। एनडीपी क्या है? ये इक्वेशन आधारित स्टेटमेंट है। तो जीडीपी और जीडीपी में से माइनस क्या करते हैं हम? डिप्रेशिएशन, मूल्यह्रास। तो मूल्यह्रास जब माइनस कर देंगे जीडीपी से तो जो शेष बच गया उसे ही हम क्या कहते हैं? एनडीपी। तो इस प्रकार से पहला स्टेटमेंट बाह्य ऋण पर शामिल ये गलत हो जाता है, बाकी दोनों सही हैं। और इस प्रकार से जो सही उत्तर है इस प्रश्न का वह है ऑप्शन सी, केवल दो और तीन सही। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन पर देखते हैं। यह क्वेश्चन भी आधारित है मैच द फॉलोइंग पैटर्न पर। अंतरराष्ट्रीय संस्थाएं जो भारत की जीडीपी पर या भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट पर कुछ कमेंट किए हैं, कुछ अनुमान लगाए हैं, उस पर आधारित ये प्रश्न है। दो कॉलम है, एक तरफ अंतरराष्ट्रीय संस्थाएं हैं और एक तरफ उनके द्वारा अनुमानित किया हुआ वृद्धि दर है। चलिए समझते हैं कौन-कौन सी संस्था। तो देखिए, अगर आप ये डेटा निकालने जाएंगे कि कौन-कौन सी संस्था है जो भारत की जीडीपी पर वृद्धि दर अनुमानित करती है, अनुमान लगाती है, तो ऐसे बहुत सारे संस्था होंगे, 15-20 संस्था आपको दिख जाएंगे, लेकिन सभी संस्थाओं के द्वारा अनुमानित वृद्धि दर आपके लिए महत्वपूर्ण नहीं है। सिर्फ इंपॉर्टेंट वाले ही संस्थाओं को कंसिडर करना है, जो कि मैंने यहाँ पर ऑटोमेटिकली लिख दिया है, तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। कौन-कौन सी संस्था? तो विश्व बैंक, आरबीआई, एसबीआई की रिपोर्ट, एशियन डेवलपमेंट बैंक और इकरा रेटिंग एजेंसी, ये महत्वपूर्ण संस्थाएं हैं जिनके द्वारा अनुमानित वृद्धि दर हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, तो विश्व बैंक ने जो जीडीपी ग्रोथ रेट अनुमान लगाया है भारत के लिए वह 8.3% लगाया है। ध्यान रखिएगा, जब इंडियन इकोनॉमिक सर्वे जारी किया जा रहा था तब बार-बार इसे भी मेंशन किया जा रहा था कि विश्व बैंक ने इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट 8.3% का अनुमान लगाया है। ठीक है, आरबीआई ने 9.5% का अनुमान लगाया है, एसबीआई ने लगभग अप्रॉक्सीमेटली 9.5% का ग्रोथ रेट माना है। एशियन डेवलपमेंट बैंक ने भारत की जीडीपी के लिए 9.70% का ग्रोथ रेट अनुमानित किया है और इकरा ने 9% किया है। तो इस प्रकार से इसका जो सही उत्तर है वह है बी, ए का 1, बी का 2, सी का 3, डी का 4 और ई का 5।
अब आप बोलेंगे कि सर ये क्या है, कैसा क्वेश्चन बनाते हैं, ए का वन बी का टू। तो हाँ, क्वेश्चन को जटिल करना मेरा उद्देश्य नहीं है ना कि मैं उसको करूं कि ए का फाइव बी का टू, ऐसा करके क्या ही मजा आ जाएगा मुझे। तो क्वेश्चन जटिल करना मेरा उद्देश्य नहीं है। लास्ट टाइम पीरियड पर, लास्ट समय पर जब एग्जाम बहुत पास में है तो बहुत जल्दी से आप इंपॉर्टेंट चीज़ों को रिवाइज कर लें एमसीक्यू के माध्यम से, ये मेरा उद्देश्य है। इसलिए ये क्वेश्चन के ऑप्शन बनाते समय मैंने बहुत ज़्यादा जटिलता प्राथमिकता में नहीं रखा। चलिए थोड़ा सा अब जटिल कर दिया हूं यहां पर। क्वेश्चन नंबर फोर, कृषि क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र और सेवा क्षेत्र 21-22 का अनुमानित कितना है, एडवांस एस्टिमेट कितना है, ये क्वेश्चन है। क्या कॉलम पर है? भागीदारी। अच्छा, ये तो बताना भूल गया, दो कॉलम पर है, एक कॉलम पर क्षेत्र है और एक कॉलम पर है भागीदारी। कृषि क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र और सर्विस या सेवा क्षेत्र, और उसके सामने भारत की जीडीपी पर उनकी कितनी भागीदारी है उसके प्रतिशत को दर्शाया गया है। तो जो इसका आंसर है, कृषि क्षेत्र ए का टू, कृषि क्षेत्र 18.8 परसेंटेज, उद्योग क्षेत्र का 28.2 परसेंटेज, अर्थात ए का टू। अच्छा, इस तरह से आप एक चीज यहां पर सीख लें और वह क्या है, elimination method of question solving. कैसे? देखिए, जैसे ही मैंने कहा कि ए का टू अर्थात कृषि का 18.8 परसेंटेज है, तो आप पहले यहां पर आ गए कि ए का टू कहां कहां पर है। अगर आपको एक जानकारी भी पता है, एक इंफॉर्मेशन भी पता है, तो भी आप इस क्वेश्चन का सही ऑप्शन चुन, चुन सकते थे, पता कर सकते थे। ए का टू आप देखते हैं डी पर नहीं है, सी पर नहीं है, बी पर नहीं है, तो बच गया क्या? ऑप्शन ए, और ये सही उत्तर है। बी और सी के बारे में जानकारी नहीं होती तो भी आप बाकी के तीन ऑप्शन को एलिमिनेट करके सही उत्तर तक पहुंच सकते हैं। तो एक तरीका ये होता है कि आपको सही उत्तर पता हो, और दूसरा तरीका ये होता है कि गलत वाले आपको पता है, तो गलत वाले को हटा दो, जो बच गया वो सही वाला है। इसे ही कहा जाता है एलिमिनेशन मेथड। चलिए, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। ध्यान रखिएगा कि उद्योग क्षेत्र 28.2% है और सेवा क्षेत्र जो है वो 53% है। क्वेश्चन नंबर पांच, जीडीपी में शामिल नहीं होंगे अपने जीवन यापन के लिए गृह किराए का उपयोग।
ठीक, देखिए कई बार क्या होता है, ऐसा क्वेश्चन पढ़ते ही अचानक से ऐसे क्वेश्चन आप पढ़ेंगे और कुछ ऐसे बढ़िया तिलिस्मी टाइप के शब्दों को धारण किए वाक्य दिखेंगे। अपने जीवन यापन के लिए गृह किराया का उपयोग, घबराना नहीं है, बहुत ही आसान चीजें होती हैं, बस थोड़ा सा टर्मिनोलॉजी इसकी वजह से टफ लगता है। ठीक है, दूसरा स्टेटमेंट है मध्यवर्ती वस्तुओं का मूल्य। मध्यवर्ती वस्तु अर्थात इंटरमीडिएटरीज प्रोडक्ट। मध्यवर्ती वस्तु अर्थात ऐसे वस्तु जो अभी अंतिम रूप में नहीं आए। ठीक है, जैसे कि अगर आप कार की बात करें तो कार एक फाइनल प्रोडक्ट है, अंतिम रूप है कार किसी वस्तु का, लेकिन इस कार के अंतिम रूप धारण करने से पहले कुछ मध्यवर्ती रूप भी थे। वो मध्यवर्ती रूप क्या थे? तो मान लेते हैं कि आयरन ओर से जो स्टील प्लेट बनाया गया था, आगे फिर इसे ठोक पीट के और बढ़िया सजा धजा के कार बनाया गया, तो कार तो फाइनल प्रोडक्ट आया, लेकिन आयरन ओर से जो स्टील प्लेट आया था वो इस कार बनने का सफर था, उस अंतिम वस्तु के मध्य में बना हुआ ये वस्तु था। इस पूरे जो उत्पादन के स्तर थे अलग-अलग, आयरन ओर से स्टील प्लेट, स्टील प्लेट से कार, तो कार तो अंतिम वस्तु था, लेकिन मध्यवर्ती वस्तु यहां पर क्या था? Steel plate. उम्मीद है समझ में आ गया होगा। तो मध्यवर्ती वस्तुओं का मूल्य शामिल होगा कि नहीं? नहीं होगा, ये शामिल नहीं होगा, क्योंकि जीडीपी क्या कहता है? जीडीपी मौद्रिक मूल्य शामिल करता है अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का, मध्यवर्ती वस्तुओं का मूल्य शामिल जीडीपी में नहीं होता। ठीक है, तो अब अगर ये टू शामिल नहीं है तो एलिमिनेट करके देखते हैं, तो टू यहां पर भी है, टू सी पर भी है, टू डी पर भी है, तो ऑप्शन बी को आप कैंसल आउट कर दें, ये आपका सही उत्तर नहीं होगा। अब आपके सामने तीन ऑप्शन बच गए। ठीक है, अर्थात सही उत्तर मिलने की संभावना 33% हो गई, पहले 25% थी, अब 33% हो गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। उपयोग किए गए वस्तुओं का विक्रय, ऐसे वस्तु जिसका उपयोग कर लिए हैं और अब उसे बेच रहे हैं तो उसका जो मनी वैल्यू है उसको जीडीपी में शामिल करना है कि नहीं करना है। तो भाई जीडीपी का डेफिनेशन क्या कहता है? जीडीपी का डेफिनेशन कहता है कि एक निर्धारित समय पर, सामयिक पर, करंट ईयर पर, वर्तमान में, प्रेजेंट टाइम में जो अंतिम वस्तु और सेवाओं का उत्पादन हुआ है, उत्पादन की बात कर रहा है, जिसका उत्पादन हुआ है उसे जीडीपी में शामिल किया जाता है। सेकंड हैंड बेचेंगे उसे शामिल नहीं किया जाता, तो ये भी जीडीपी में शामिल नहीं होगा।
तो हमारे उत्तर में क्या क्या चाहिए? टू और थ्री तो चाहिए। तो अभी भी ए और सी और डी तीनों ही दावा दे रहे हैं। चलिए चौथे पर आते हैं, सरकारी सेवाएं। जीडीपी का एक एक्सपेंडिचर मेथड है C plus I plus G plus X minus M. आपने लाइव क्रैश कोर्स में इसे देखा होगा। तो इसमें आप लोग जीडीपी के इस कैलकुलेशन में ये जो जी देखते हैं ये सरकार है, सरकारी खर्चे, सरकार जो अंतिम वस्तु के बदले खर्च करती है, सरकार जो सेवाओं के बदले खर्च करती है। तो सरकार की सेवाएं तो जीडीपी में शामिल है, क्योंकि जीडीपी के इक्वेशन पर ये जी यहां पर मेंशन होता है, तो ये तो शामिल होगा। तो फोर एलिमिनेट कर दो। तो अब हमारे सामने ए और सी ये दो ऑप्शन रह गए, अर्थात अब 50-50% का मामला बन गया है। मैं साथ साथ में सॉल्व भी कर रहा हूं ताकि आप लोग ये समझ पाएं कि आपको उस दो घंटे में करना क्या होता है, कैसे सही उत्तर तक पहुंचना होता है। उसका ये एक प्रैक्टिकल प्रस्तुतिकरण है आपके लिए कि कैसे आप 25% प्रोबेबिलिटी से 33% तक गए और 33% से अब आप 50% तक पहुंच जाएं। चलिए अब आते हैं यहाँ पर, अपने जीवन यापन के लिए गृह किराए का उपयोग। गृह किराए का जो उपयोग किया जाता है वो कंजप्शन, उपभोग पर किया गया व्यय कहलाता है, जो कि इस सी कंपोनेंट निजी उपभोग पर जुड़ा होता है, अर्थात ये जीडीपी में शामिल होता है। और हमसे क्या पूछा हुआ है, जो जीडीपी में शामिल नहीं होंगे, तो वन वाला एलिमिनेट कर दो, तो सही उत्तर आपका बन जाता है ऑप्शन सी, केवल दो और तीन सही। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। एक बार फिर से बताता हूं, चार हैं, पूछा गया है शामिल नहीं होंगे। ये इस पर आप कई बार कंफ्यूज हो सकते हैं, इसलिए ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ना। सही है, सही नहीं है, शामिल है, शामिल नहीं है, तो ये है और नहीं, इस पे कंफ्यूजन हो जाता है। तो थोड़ा सा जब भी आप एग्जाम पर बैठें उस दो घंटे में थोड़ा सा प्रेजेंस बना कर रखें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। दिमाग का प्रेजेंस बना कर रखें, हर एक शब्द को थोड़ा सा एक बार पढ़ लें तो क्वेश्चन गलत होने की जो संभावना है वो थोड़ी सी कम हो जाती है। क्वेश्चन पूछा गया है, एक काम करते हैं, इन सारे चीज़ों को यहाँ से मिटा देते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि जीडीपी में शामिल नहीं होंगे। जीडीपी का इक्वेशन एक्सपेंडिचर मेथड का है, GDP equals to C plus I plus G plus X minus M. ये लाइव क्रैश कोर्स में हम पढ़े थे। अपने जीवन यापन के लिए गृह किराए का उपयोग, तो भाई गृह किराए का जो उपयोग करेंगे वो कंजप्शन पर आएगा, निजी उपभोग पर आएगा, तो ये जीडीपी में शामिल होगा नहीं होंगे पूछ रहा है, इसलिए हमने इसे क्रॉस कर दिया। मध्यवर्ती वस्तुओं का मूल्य ये जीडीपी में शामिल नहीं होगा और यही पूछा गया है, इसलिए मैंने इसके सामने राइट किया है। उपयोग किए गए वस्तुओं का विक्रय ये भी जीडीपी में शामिल नहीं होगा, इसलिए इस पर राइट मारा। सरकारी सेवाएं शामिल हैं और इसलिए ये क्रॉस हो गया क्योंकि शामिल नहीं होंगे पूछा गया है। तो सही उत्तर ऑप्शन सी, केवल दो और तीन सही। उम्मीद है समझ में आया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। व्यक्तिगत आय, व्यक्तिगत आय अर्थात पर्सनल इनकम प्राप्त करने के लिए राष्ट्रीय आय अर्थात एनएनपी में से निम्नलिखित किसे घटाया जाता है, किसे घटाया जाता है, इसका इक्वेशन देखते हैं एक बार। पर्सनल इनकम क्या होता है, तो राष्ट्रीय आय प्लस ट्रांसफर्स या फिर प्रेषण आप कह सकते हैं, जैसे सब्सिडी हो गया, पेंशन हो गया, वो इसमें से माइनस कर दिया जाता है निगम कर प्लस अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट। एक काम करते हैं, इसका इंग्लिश लिख देते हैं यहाँ पर, निगम कर अर्थात कॉरपोरेट टैक्स, अवितरित लाभ अर्थात अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट। तो निगम कर माइनस होगा, अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट भी माइनस होगा और उद्यमों एवं सरकार को परिवार द्वारा भुगतान किया गया निवल ब्याज भी शामिल होगा। तो ये जो तीनों कंपोनेंट हैं, ये तीनों कंपोनेंट राष्ट्रीय आय से माइनस होंगे, प्रेषण वाला जुड़ेगा, ट्रांसफर्स जुड़ेगा, तो हमें मिलेगा पर्सनल इनकम या व्यक्तिगत आय। क्लियर है? ये व्यक्तिगत आय के साथ साथ ही एक और कंसेप्ट आता है जिसे डिस्पोजेबल इनकम कहते हैं। डिस्पोजेबल इनकम, व्यय योग्य आय।
ये क्या होता है, तो इस समझते हैं ये क्या होता है। पर्सनल इनकम से जब डायरेक्ट टैक्सेस माइनस कर दोगे तो डिस्पोजेबल पर्सनल इनकम निकल आता है। पर्सनल इनकम और डिस्पोजेबल पर्सनल इनकम, व्यय योग्य आय, ये दोनों लोगों के व्यय क्षमता, कंज्यूमर के एक्सपेंडिचर करने की कैपेसिटी, उपभोक्ताओं के व्यय करने की क्षमता को दर्शाता है। डिटेल बात लाइव क्रैश कोर्स में किया गया है। चलिए, तो इसका उत्तर क्या होगा? उपयुक्त सभी, सभी घटाया जाता है नेशनल इनकम से। चलिए सातवां क्वेश्चन, जीडीपी और जीएनपी के बीच निम्नलिखित अंतर पर विचार करें। अंतर पर विचार करना है, ठीक है। जीडीपी कितना उत्पादन हुआ है पर विचार करता है, जीएनपी उत्पादन कौन उत्पादन कर रहा है इस पर विचार करता है। तो बिल्कुल ये सही है, बहुत ही बेसिक सा है ये तो। लाइव क्रैश कोर्स में हमने जैकलिन और प्रियंका चोपड़ा के एग्जाम्पल से ये सारी चीजों को समझा था। जीडीपी पर ये जो डी है ये डी डोमेस्टिक को शो करता है, अर्थात घरेलू को। एक सीमा पर बात हो रही है। यहां पर जीएनपी में जो एन है ये नेशन को शो करता है, नेशनल, राष्ट्रीय। और राष्ट्रीय जब शब्द आ गया तो राष्ट्र अर्थात नागरिक, ऐसे भी आप समझ सकते हैं। तो कौन उत्पादन कर रहा है, नागरिक उत्पादन कर रहे हैं कि विदेशी उत्पादन कर रहे हैं, ये बात जीएनपी में देखी जाती है, ठीक है। और जीडीपी में वो सीमा कौन सी है जहां पर ये उत्पादन हो रहा है, तो ये अंतर तो सही है। चलिए जीडीपी सेकंड स्टेटमेंट, जीडीपी इस बात पर विचार करता है कि उत्पादन के कारण का कौन जिम्मेदार है, जबकि जीएनपी भौगोलिक कारक कैंसल, ये जो अभी तक हमने आपका समझा उसी का ही ये कॉन्ट्रडिक्ट पॉइंट है, स्टेटमेंट है, तो ये तो सही मामला नहीं है अंतर बताने का। चलिए, यदि विदेश में रहे निवासियों की अर्जित आय देश में रहे विदेशियों की अर्जित आय से अधिक हो तो जीएनपी जीडीपी से ज्यादा होगा। चलिए समझते हैं जीएनपी और जीडीपी का इक्वेशन कैसा होता था, plus net factor income from abroad, विदेशों से होने वाली निवल आय, अर्थात वह आय जो विदेशी लेकर जा रहे हैं और वह आय जो हमारे नागरिक लेकर आ रहे हैं, उनकी बात ये हो रही है, ठीक है।
यहां पर निवासी लिखा हुआ है लेकिन ज्यादा एग्जैक्ट टर्म यहां पर हो जाएगा नागरिक। ठीक है, चलिए, हमारे देश के परिप्रेक्ष्य में जीएनपी जीडीपी से छोटा है। ऐसा क्यों? क्योंकि विदेशों से होने वाली जो निवल आय है वह ऋणात्मक है, नेगेटिव है। तो मान लेते हैं कि अगर ये 600 है तो ये ऋणात्मक है, तो मान लेते हैं 100 है, तो जीएनपी कितना आएगा? 500 आएगा। तो इस प्रकार से जो हमारी जीएनपी है वह जीडीपी से छोटी हो जाएगी। क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है कि अगर रह रहे निवासियों की अर्जित आय ज्यादा है तो उस केस में केस टू या जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है उस केस में net factor income from abroad आएगा पॉजिटिव में, और इस केस में जो जीएनपी है वह जीडीपी से ज़्यादा हो जाएगा। तो जो तीसरा कथन है वह तीसरा कथन बिल्कुल सही है। तो सही कौन कौन सा हो गया? तो जैसे ही हमने टू को कैंसिल किया था तो टू को कैंसिल करते ही हमारे तीन ऑप्शन हट गए थे। देखिए ये है एलिमिनेशन मेथड का फायदा। जैसे ही आपको सेकंड स्टेटमेंट पता चल गया कि ये गलत है तो आपने वो सेकंड स्टेटमेंट वाले ऑप्शन को हटा दिया, एलिमिनेट कर दिया, और बच गया कौन सा? सिर्फ एक, केवल एक और तीन। तो गलत को एलिमिनेट किए और सही को हमने चुन लिया, जो बच गया वो सही हुआ। ऑप्शन सी केवल एक और तीन इसका उत्तर होगा, सही ऑप्शन होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऑप्शन एट, एक खुली हुई अर्थव्यवस्था, खुली हुई अर्थव्यवस्था अर्थात ओपन इकोनॉमी। ओपन इकोनॉमी का क्या मतलब होगा? ऐसे देश जो विदेशों से आर्थिक संबंध रखते हैं, एक उदाहरण उसका आयात निर्यात करते हैं। और भी सारे कंपोनेंट होते हैं, लेकिन ये एक एग्जाम्पल है कि ऐसे कंट्री जो आयात निर्यात करते हैं वो खुली अर्थव्यवस्था कहलाते हैं। इसके अलावा भी कई सारे पैमाने हैं जिसके आधार पर खुली अर्थव्यवस्था को परिभाषित किया जाता है, लेकिन मैंने यहाँ पर सिर्फ आयात निर्यात से एक एग्जाम्पल के तौर पर इसे रखा है। राष्ट्रीय आय वाई है तो यहाँ सी आई जी एक्स और एम का क्रमशः अर्थ है उपभोग, निवेश, सरकारी खर्च, कुल निर्यात, कुल आयात। सही वाला चुनना है भाई, सही इक्वेशन। तो सही इक्वेशन क्या है, अभी मैंने थोड़ी देर पहले बता दिया, वह है C plus I plus G plus X minus M. C अर्थात निजी उपभोग, आई का निवेश, जी सरकारी व्यय, प्लस एक्स, एक्स अर्थात निर्यात, माइनस एम, एम इंगित करेगा आयात को। तो हर वह खर्चे जो आपने कंजप्शन के लिए किए हों, चाहे वो खाने के लिए, कपड़े के लिए, वो सारे खर्चे सी कंपोनेंट पर जुड़ेंगे। वह सारे खर्चे जो आई कंपोनेंट के हैं, ऐसे खर्चे जिससे कुछ अंतिम वस्तु बना तो जरूर, लेकिन उसका काम क्या है कि आगे चलकर ये कुछ रिटर्न दे, ऐसे वस्तुओं पर किए गए खर्च को आई पर रखेंगे और सरकार अंतिम वस्तु और सेवाओं पर जो खर्च करेगी उसे जी कंपोनेंट पर रखेंगे। निर्यात वाला एक्स, तो मान लेते हैं कि हमारे देश में कोई वस्तु बना है लेकिन इसका उपभोग आप नहीं कर रहे हैं, कोई और कर रहा है, तो हमारे इस सी कंपोनेंट पर तो जुड़ेगा नहीं। क्यों? क्योंकि हमने नहीं खरीदा। किसने खरीदा इसे? इसे खरीदा है विदेशी ने, उसने उपभोग किया है, लेकिन ये बना तो हमारे भौगोलिक सीमा के भीतर है, तो इसलिए निर्यात को हम प्लस करेंगे। भले हमने इसका इस्तेमाल नहीं किया, हमारे सी कंपोनेंट पर ये नहीं होगा ये, लेकिन इसका उत्पादन हमारे भौगोलिक सीमा के भीतर हुआ है, इसलिए ये जीडीपी के अंतर्गत आएगा। और मान लेते हैं मैंने कोई एक मोबाइल खरीदा जिसका उत्पादन चीन में हुआ है, तो ये सी कंपोनेंट पर जुड़ गया क्योंकि कंजप्शन वाले खर्चों को सी में रखना है। लेकिन क्या वो हमारी जीडीपी का हिस्सा होना चाहिए? नहीं। क्यों? क्योंकि इसका उत्पादन हमारी भौगोलिक सीमा के भीतर में नहीं हुआ है, इसका उत्पादन हुआ है चीन में, तो इसलिए उन वस्तुओं को हम जो कि सी में जुड़ गया था, जो कि सी में जुड़ गया था उसे हम यहां पर माइनस करेंगे। तो इस प्रकार से एक्सपोर्ट प्लस होता है और इंपोर्ट होता है माइनस। क्लियर है? अगर बंद अर्थव्यवस्था ना हो, बंद अर्थव्यवस्था ना हो तो इस केस में, सॉरी, खुली अर्थव्यवस्था ना हो तो इस केस पर C plus I plus G ही रहता है। ठीक है, एक बार फिर से, अगर बंद अर्थव्यवस्था हो, खुली अर्थव्यवस्था ना हो, तो उस केस पर GDP C plus I plus G के द्वारा ही बनता है। खुली अर्थव्यवस्था में एक्स माइनस एम भी आ जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर नाइन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, कर राजस्व के विभिन्न मदों का मात्रा के आधार पर अवरोही क्रम चुने, डिसेंडिंग ऑर्डर, बड़े से छोटा। विभिन्न प्रकार के कर दिए गए हैं। इसके उत्तर के लिए हम इस इमेज पर चलते हैं और इस इमेज को पहले हम क्लियर कर दें, जूम करते हैं, फिर समझते हैं। चलिए, ये जो बजट अभी जारी किया गया, बजट 2022-23, उससे उठाया गया ये इमेज है। विभिन्न प्रकार के कर दिए गए हैं और अलग-अलग टाइम पीरियड पर कितना कितना कर राजस्व मिला या मिलने का अनुमान किया गया है उसकी जानकारी रखी गई है। 2021-22 के लिए क्या अनुमान लगाया गया था वह बजटी अनुमान 21-22 पर रखा गया है। 2021-22 पर जो अनुमान था वो तो यहाँ है, कितना आया वह पुनरीक्षित अनुमान, संशोधित अनुमान, रिवाइज एस्टिमेट में रखा गया है। और 2022-23 के लिए कितना अनुमान किया गया है वह आंकड़े रखे गए हैं यहाँ पर 2022-23 के बजटी अनुमान बीई पर। ठीक है, सबसे ज़्यादा जो टैक्स मिलने की कहानी है वो हमें दिखती है यहाँ जीएसटी पर, इसलिए जीएसटी सबसे पहले नंबर पर आता है। सबसे ज़्यादा कर राजस्व हमें जीएसटी से प्राप्त हुआ है और होगा, ये दोनों बातें। ठीक, दूसरे नंबर पर निगम कर, तो ये हो गया दूसरे नंबर पर। तीसरे नंबर पर आयकर, चौथे नंबर पर केंद्रीय उत्पाद शुल्क। तो ये एक सीक्वेंस बन गया। चलिए अब आते हैं हम यहाँ पर। कर राजस्व के विभिन्न मदों का मात्रा के आधार पर डिसेंडिंग ऑर्डर चुने। तो जैसा कि हमने देखा कि सबसे पहले क्या आएगा, तो सबसे पहले तो जीएसटी आएगा, बाकी सारा देखने की जरूरत ही नहीं है और ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो गया। ठीक है, जीएसटी, फिर निगम कर, फिर आयकर, फिर केंद्रीय उत्पाद शुल्क और फिर सीमा शुल्क। तो ये जो सीक्वेंस है असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर दोनों में आपको याद होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रगामी करारोपण प्रतिगामी करारोपण से किस प्रकार भिन्न है? प्रगामी अर्थात प्रोग्रेसिव और प्रतिगामी अर्थात रिग्रेसिव। चलिए समझते हैं। प्रगामी करारोपण में जिस मूल्य मात्रा पर कर आरोपित किया जाता है, जिस मात्रा पर टैक्स लेवाई किया जाएगा, उसमें वृद्धि के साथ कर की दरें बढ़ती जाती हैं। बल्कि प्रतिगामी में क्या होता है, कर लगाया गया उसमें वृद्धि के साथ कर की दरें घटती जाती हैं, अर्थात प्रोग्रेसिव में, प्रतिगामी में।
डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा टैक्स रेट और जो मात्रा है आप इनकम ले सकते हैं। इनकम अगर बढ़ेगी तो कर की दर बढ़ेगी, ऐसा ये स्टेटमेंट में कहा गया है और बिल्कुल सही कहा गया है। रिग्रेसिव में क्या होगा, कर की दर, टैक्स का रेट और आय या मूल्य में जो रिलेशन है वह इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का होगा, अर्थात इनकम ज़्यादा तो कर की दर कम। और ये स्टेटमेंट में कहा गया है जो कि प्रतिगामी या रिग्रेसिव टैक्स के लिए बिल्कुल सही है। तो प्रोग्रेसिव के बारे में जो लिखा है सही है, प्रतिगामी के बारे में या रिग्रेसिव के बारे में जो लिखा गया है वो भी सही है। तो ऑप्शन ए तो सही है, ठीक है। तो ऑप्शन बी को तो हटा दो और ऑप्शन डी को भी हटा दो, एलिमिनेट कर दो। चलिए अब आते हैं इसमें सेकंड स्टेटमेंट में। निम्न आयु समूह प्रगामी कर के लाभार्थी हैं, जबकि उच्च आय वर्ग प्रतिगामी कर के लाभार्थी हैं। बिल्कुल, जैसे कि अगर आप प्रोग्रेसिव की बात करें तो जो जिसकी इनकम ज़्यादा है उसे ज़्यादा टैक्स देना होगा और जिसकी इनकम कम है उसे कम टैक्स देना होगा, अर्थात निम्न आयु समूह को कम कर देना होगा, अर्थात निम्न आयु निम्न आय समूह वाले इसके लाभार्थी होंगे, फायदा मिलेगा। लेकिन जब हम उच्च आय वर्ग की बात करते हैं तो प्रोग्रेसिव टैक्सेशन में उन्हें नुकसान होता है, क्योंकि उनकी आय ज़्यादा होती है तो उन्हें कर की दर भी ज़्यादा पड़ती है, ज़्यादा टैक्स देना पड़ता है। लेकिन प्रतिगामी में क्या होगा कि अगर उनकी इनकम ज़्यादा है तो टैक्स रेट कम देना पड़ रहा है उच्च आयु वर्ग को, इसलिए वो इसके फायदे देखते हैं या फिर लाभार्थी होते हैं। तो ये सेकंड स्टेटमेंट भी सही है और इसलिए दसवें क्वेश्चन का जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों सही। चलिए अगला क्वेश्चन, भारतीय कर प्रणाली में आयकर एक निश्चित अनुपात तक बढ़ता है, उसके पश्चात स्थिर हो जाता है, यह किस प्रकार की कर प्रणाली है? देखिए अगर हम ग्राफ बनाएं तो प्रतिगामी का कुछ इस प्रकार से बनेगा, ठीक है। यहां पर आप आय लिख दें और यहां पर कर की दर लिख दें, आय बढ़ते जाएगी, कर की दर बढ़ते जाएगी। प्रतिगामी में ये जो है वो कुछ इस प्रकार से बनेगा, घटते हुए आय पर कर की दर भी कम लगेगी। अनुपातिक में आय और कर के बीच का रिलेशन ऐसा होगा, अर्थात आय बढ़ते जा रही है लेकिन कर की दर समान है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कांस्टेंट चला आ रहा है। तो ये अलग-अलग प्रकार से। अक्रमिक कैसा होता है? अक्रमिक इस प्रगतिशील अर्थात बी और इस अनुपातिक अर्थात डी, इन दोनों का कॉम्बिनेशन होता है, अर्थात एक पॉइंट तक बढ़ेगा प्रगतिशील होगा और उसके बाद ये स्थिर हो जाएगा, अर्थात अनुपातिक हो जाएगा। इस प्रकार के टैक्स को अवक्रमिक कहते हैं और हमारा जो आयकर है वह अवक्रमिक प्रकार का कर है, जैसे कि हम इस इमेज में समझ सकते हैं। अगर आप यहाँ पर देखें तो निम्न आयु वर्ग ढाई लाख से कम वालों को टैक्स नहीं देना पड़ेगा और जैसे जैसे आय बढ़ते जाएगी पाँच लाख, सात लाख, दस लाख, साढ़े बारह, तो कर की दर भी हमको बढ़ती हुई दिख रही है, अर्थात प्रगतिशील कर दिख रहा है। लेकिन एक पॉइंट के बाद पंद्रह लाख के ऊपर अब कर की दर नहीं बढ़ेगी, अर्थात आय कितनी भी हो जाए कर आपको देना पड़ेगा तीस प्रतिशत के आधार पर ही, अर्थात वो कांस्टेंट हो गया, अनुपातिक हो गया। तो एक पॉइंट तक तो ये प्रगतिशील रहा, उसके बाद स्थिर हो गया और फिर कांस्टेंट हो गया। तो ये किस प्रकार का नेचर है? अवक्रमिक प्रकार का नेचर है और हमारा जो आयकर है वह इसे जस्टिफाई करता है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। लेफर वक्र के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। लेफर कर्व यह अंग्रेजी वर्णमाला के यू आकार का उल्टा वक्र है, ठीक है। यह इस ओर संकेत करता है कि एक सीमा के बाद यदि कर की दरों में वृद्धि की जाए तो सरकार का राजस्व घटने लगता है। चलिए लेफर कर्व पहले देख लेते हैं। ये रहा कर की दर, कर की दर और कर राजस्व के मध्य ये रिलेशन शो करता है। कैसा रिलेशन है? तो अगर कर की दर शून्य है तो सरकार को राजस्व भी शून्य मिलेगा, इसलिए बढ़ती हुई कर की दर पर सरकार को राजस्व भी ज्यादा मिलेगा। एक पॉइंट तक कर की दर जब बढ़ जाए तो सरकार को मैक्सिमम राजस्व, कर राजस्व प्राप्त होगा, लेकिन जब उस एक सीमा के बाद जब कर की दर बढ़ाई जाए तो सरकार को जो राजस्व है वह भी कम मिलने लगेगा और 100% कर की दर पर भी सरकार को जो कर राजस्व है वह शून्य ही मिलने वाला है। जाहिर सी बात है, अगर सरकार को आय का 0% अगर टैक्स मिल रहा है तो सरकार को तो कुछ इनकम हुई नहीं, और अगर कर की दर सरकार 100 कर दे, मान लेते हैं जितनी भी मैंने कमाई की वो 100% सरकार को देना पड़ गया, तो मैं दूंगा क्या? नहीं, तब भी सरकार को शून्य ही प्राप्त होगा कर राजस्व। और एक पर्टिकुलर लिमिट तक कर की दर अगर होगी तो सरकार को राजस्व अच्छा मिलेगा, लेकिन अगर टैक्स रेट ज़्यादा हो गया, कर की दर ज़्यादा हो गई, इसका मतलब क्या हो गया कि लोगों के पास में खर्च करने की राशि कम पड़ गई, और खर्च करने की राशि अगर कम पड़ेगी तो बाजार में डिमांड कम होगा, प्रोडक्शन कम होगा, लोगों की इनकम कम होगी और सरकार को कर राजस्व भी कम मिलने लगेगा। इसलिए लेफर कर्व ये समझाता है कि अगर कर की दर ज़्यादा बढ़ेगी तो सरकार को कम राजस्व प्राप्त होगा, क्योंकि बाजार में डिमांड और अर्थव्यवस्था में उत्पादन रुक जाएगा। इसलिए सरकार को अगर अधिक कर राजस्व प्राप्त करना है तो कर की दर को ना बढ़ाकर कर की दर को कई बार कम करना पड़ता है ताकि करदाताओं की संख्या बढ़े और कर की दर उस पॉइंट पर आए जहां पर सरकार को अधिकतम कर राजस्व प्राप्त होने वाला है। यह लेफर कर्व समझाता है और इसलिए ये दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं और जो सही उत्तर है इस क्वेश्चन का वह है एक और दो दोनों सही। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह, राजस्व घाटे से पूंजीगत आस्तियों के सृजन के लिए अनुदानों को घटाने पर प्राप्त होगा राजस्व घाटा अर्थात रेवेन्यू डेफिसिट। रेवेन्यू डेफिसिट से जब राज्यों को दिया गया अनुदान घटा देते हैं तो क्या प्राप्त होता है? प्रभावी राजस्व घाटा। राज्यों को अनुदान दिया जाता है ताकि वह इन पैसों से पूंजीगत आस्तियों का सृजन करें, अर्थात एसेट फॉर्मेशन करें, परिसंपत्तियों का निर्माण करें। तो रेवेन्यू डेफिसिट से ये खर्चे जिसके इस्तेमाल से एसेट का फॉर्मेशन हुआ था उसे हटा देंगे तो जो प्राप्त होगा उसे प्रभावी राजस्व घाटा कहते हैं, इंग्लिश में इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट कहते हैं। सही उत्तर क्या होगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन डी, प्रभावी राजस्व घाटा। फोर्टीन्थ, दो कॉलम घाटे और जीडीपी। ठीक है, ये बजट 2022-23 के आधार पर लिए गए आंकड़े हैं। राजस्व घाटा, इस इमेज पर हम इसे पहले डिस्कस कर लेते हैं। आपको याद क्या करना है, 2021-22 और 2022-23 इन दोनों का आंकड़ा याद करना है। सबसे पहले 22-23 की बात करते हैं तो राजस्व घाटा है 3.8 परसेंटेज, प्रभावी राजस्व घाटा है 2.6 परसेंटेज, राजकोषीय घाटा है 6.4 परसेंटेज और प्राथमिक घाटा है 2.8 परसेंटेज। चलिए देखते हैं, राजस्व घाटा है 3.8 परसेंटेज, प्रभावी 2.6, राजकोषीय 6.4, प्राथमिक 2.8 परसेंटेज। सही उत्तर इस क्वेश्चन का ए का वन, बी का टू, सी का थ्री और डी का फोर, ऑप्शन डी। चलिए अब 2021-22 पर भी बात कर लेते हैं। 21-22 में क्या है, तो राजस्व घाटा 4.7 परसेंटेज, क्लियर है। प्रभावी राजस्व घाटा 3.7 परसेंटेज, राजकोषीय घाटा 6.9 परसेंटेज और प्राथमिक घाटा 3.3 परसेंटेज। उसी पर आधारित ये पंद्रहवा क्वेश्चन है 2021-22 के रिवाइज एस्टिमेट पर आधारित। चलिए, तो सही उत्तर इसका क्या होगा, 15 का बी, ए का वन, बी का टू, सी का थ्री और डी का फोर। राजस्व घाटा 4.7 परसेंटेज, प्रभावी राजस्व घाटा 3.7, राजकोषीय 6.9, प्राथमिक 3.3 परसेंटेज। चलिए, राजस्व व्यय के विभिन्न मदों का मात्रा के आधार पर अवरोही क्रम चुने। बहुत इंपॉर्टेंट है ये। सबसे ज्यादा जो खर्चे सरकार करती है वह राजस्व व्यय पर करती है, और राजस्व व्यय पर सरकार जो खर्च करती है इन खर्चों से परिसंपत्तियों का निर्माण तो नहीं होता, लेकिन जो सरकार को उत्तरदायित्व प्रदान किए गए हैं सोशल वेलफेयर के, समाज कल्याण के, वह राजस्व व्यय से ही किए जाते हैं। और इसमें जो सबसे ज़्यादा जो हिस्सा होता है वो उधार में लिए गए राशि के बदले जो सरकार ब्याज पे करती है, जो ब्याज अदा करती है, जो भुगतान करती है, उस मद का होता है। तो सबसे ज़्यादा ब्याज, फिर रक्षा, फिर सब्सिडी, फिर पेंशन, ये 2022-23 के बजट अनुमान के लिए भी यही रैंक है। 2021-22 के संशोधित अनुमान रिवाइज एस्टिमेट के लिए भी यही रैंक आपको याद करना है। चलिए सत्रहवां क्वेश्चन, साल दर साल घाटे का बजट रहा है, घाटे को कम करने के लिए सरकार द्वारा कौन सी कार्रवाई की जा सकती है? घाटा अर्थात व्यय अधिक आय से, सिंपल मतलब यही है। राजस्व व्यय को घटाना, हाँ तो अगर अगर व्यय और आय के बीच में अंतर बहुत ज़्यादा है तो व्यय को कम करेंगे तो घाटा कम होगा, तो ये कार्रवाई सही है। नवीन कल्याणकारी योजनाओं को प्रारंभ करना, अगर ये करेंगे तो खर्च ज़्यादा होगा, तो जो घाटा बना हुआ है वो घाटा और बढ़ेगा, तो ये घाटा को कम करने वाली स्थिति नहीं बनेगी बल्कि और घाटा को बढ़ाने वाली स्थिति बनेगी। ठीक है, चलिए, सब्सिडी को युक्ति संगत बनाना, हाँ, अर्थात उन्हें सब्सिडी में, उन्हें सब्सिडी देना जिन्हें वाकई में जरूरत है, उन वस्तुओं पर सब्सिडी देना जिन वस्तुओं से एक बहुत बड़े वर्ग को लाभ मिलता है, जैसे कि खाद्य, एलपीजी और फर्टिलाइजर। आयात शुल्क को कम करना, तो भाई अगर आप आयात शुल्क को कम करेंगे तो आप आय को कम करेंगे, अगर आय कम होगा तो ये घाटा और बढ़ेगा, तो ये सही कार्रवाई नहीं होगा। तो सही कार्रवाई क्या-क्या है घाटे को कम करने की? राजस्व व्यय को घटाना और सब्सिडी को युक्ति संगत बनाना, अर्थात एक और तीन। तो सही उत्तर है इसका केवल एक और तीन, ऑप्शन सी। चलिए, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। राजस्व व्यय, पूंजीगत व्यय और पूंजीगत प्राप्तियां, ये अलग-अलग जानकारी दी गई है, ठीक है। सुमेलित नहीं है, ये ध्यान रखिएगा, उपयुक्त में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। राजस्व क्या कहता है? जो राजस्व प्राप्तियों का महत्वपूर्ण घटक है, तो प्राप्तियों की बात तो हो नहीं रही है, तो यह सुमेलित नहीं है। तो इन बी और डी में से कुछ एक हो सकता है। पूंजीगत व्यय, सरकार के वह व्यय जिनमें भूमि अधिग्रहण, भवन निर्माण, मशीनरी, उपकरण, अन्य पक्षों को प्रदान किए गए ऋण संबंधित व्यय शामिल है। इन सिंपल वे पूंजीगत व्यय कौन से होंगे? वह व्यय जिससे असेट या परिसंपत्तियों का निर्माण होता है। <coughs> कुछ ऐसा निर्माण होता है जो रिटर्न में जेब में लाकर कुछ दे, तो ये तो बिल्कुल सही है, लेकिन हमें पूछा गया है सुमेलित नहीं है, तो इसको हटा दो। सुमेलित होता है लेकिन हमें चुनना है सुमेलित नहीं है वाले, इसलिए हमने उसको क्रॉस किया। पूंजीगत प्राप्तियां, मुख्य मद सार्वजनिक कर्ज जिसे सरकार द्वारा जनता से लिया जाता है। हाँ, ये सुमेलित हो रहा है और हमें चुनना है सुमेलित नहीं है, तो सिर्फ ऑप्शन ए ही है, सॉरी ऑप्शन बी ही है जो केवल एक को शो करता है और बताता है कि ये जो डेफिनेशन है वह सुमेलित नहीं है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। क्वेश्चन 19, करारोपण, ऋण, नोट छापकर। उपयुक्त में से सरकार कौन से घटकों का उपयोग बजटीय घाटा के वित्त पोषण के लिए कर सकती है? घाटा अर्थात व्यय ज्यादा है आय से, तो सरकार को क्या करना होगा? ये आय वाले कंपोनेंट को या तो घाटा कम करना है तो व्यय को कम कर दो, या तो आय को बढ़ा दो। तो आय को कैसे कैसे बढ़ा सकते हैं? अगर सरकार टैक्स ज्यादा ले।
तो आय ज़्यादा होगा, तो करारोपण सही है। अगर घटक, अगर घाटे को, घाटे का वित्त पोषण करना है तो उन वो जो व्यय हो गया एक्स्ट्रा उसे फुलफिल करना है तो टैक्स सरकार बढ़ा सकती है। या तो सरकार उधार लेकर आए, ऋण लेकर आए और जो एक्स्ट्रा खर्च हो रहा है उसे कंपनसेट कर दे, या तो सरकार नोट ही छाप ले और अपनी इनकम को बढ़ा ले और खर्चों, जो खर्चे की वजह से, अधिक खर्चे की वजह से घाटा हुआ है उसको पूर्ण कर ले। तो ये तीनों ही तरीकों से घाटे का वित्त पोषण, फाइनेंसिंग किया जा सकता है। हालांकि प्राथमिकताएं अलग-अलग जरूर होंगी, जैसे नोट छापकर यह सबसे अंतिम तरीका होना चाहिए वित्त पोषण का, ठीक है। तो 19 का डी उपयुक्त सभी इसका सही उत्तर होगा। अंतिम क्वेश्चन, यदि सरकार राजकोषीय घाटे के निर्धारित लक्ष्य को प्राप्त करने में असफल रहती है तो इसके संभावित प्रभाव हो सकते हैं। याद करिए मैंने बताया था कि अगर फिस्कल डेफिसिट बहुत ज़्यादा होगा तो अर्थव्यवस्था पर बहुत ज़्यादा मुद्रास्फीति या इन्फ्लेशन बढ़ेगा। मुद्रास्फीति अर्थात इन्फ्लेशन वह बढ़ेगा। तो अगर मुद्रास्फीति बहुत ज़्यादा होता है तो रेपो रेट को क्या किया जाता है? मुद्रास्फीति नियंत्रित करने के लिए रेपो रेट को बढ़ा दिया जाता है। तो आप ये समझिए कि अगर फिस्कल डेफिसिट बहुत ज़्यादा होगा तो इन्फ्लेशन ज़्यादा होगा, तो इसलिए रेपो रेट को बढ़ाया जाएगा। तो पहला वाला स्टेटमेंट तो सही है, संभावित प्रभाव पड़ सकते हैं राजकोषीय घाटा के बढ़ने से। मुद्रास्फीति की संभावना में वृद्धि होगी, तो बिल्कुल ये भी संभावित है। उच्च आयात बिल होंगे, अगर मुद्रास्फीति ज्यादा होगा, यहां पर लिखते हैं मुद्रास्फीति ज्यादा होगा तो इंडियन रूपी जो है यह वीक होगा और हमें एक डॉलर के बदले ज्यादा रुपए देने पड़ेंगे, अर्थात एक डॉलर के सामान को खरीदने के लिए ज्यादा रुपए देना पड़ेगा, इसलिए इंपोर्ट का जो बिल आएगा वो काफी बड़ा होगा, तो यह भी संभावित है। और रुपए के मूल्य ह्रास होगा, तो यही हमने समझा कि ये भी होगा। तो इस प्रकार से ये जो चारों चीज लिखे हुए हैं ये चारों संभावित हैं अगर राजकोषीय घाटे बहुत ज्यादा बढ़े तो, इसलिए सही उत्तर है ऑप्शन डी। तो इतना ही क्वेश्चन हम इस वीडियो में डील करेंगे, बाकी सेकंड पार्ट पर हम डील करेंगे, उसमें भी 20 क्वेश्चन के आसपास का मामला रहेगा और बाकी के जो टॉपिक्स होंगे उस पर आधारित क्वेश्चन उस पर डील किए जाएंगे। ठीक ऐसे ही कंसेप्चुअल आधारित क्वेश्चन भी और रिसेंट डेटा फैक्ट्स आधारित क्वेश्चन भी सम्मिलित किए जाएंगे। तो अगले वीडियो पर मिलते हैं, तब तक के लिए take care, good bye and thank you.